घर और किचन से जुड़ी हुई अच्छी अच्छी tips and tricks लेकर हाजिर हूँ आज फिर से। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. आज का जो सबसे पहला Tips है वो Waterbottel से रिलेटेड है। तो इस तरीके का जो थर्मस होता है, इसमें हम गर्म पानी रखते हैं, चाय रखते हैं, दूध रखते हैं। तो जब चाय और दूध रखते हैं तो उसका स्मेल इसमें रह जाता है और फिर उसे कितना भी हम लोग अच्छी तरीके से वॉश कर ले, वो दूध दूध का स्मेल या फिर चाय का स्मेल जाता नहीं है। तो उस स्मेल को दूर करने के लिए एक छोटा सा ट्रिक आज मैं बताने जा रही हूँ, जिससे आप अपनाकर इस बोतल का जो बैड स्मेल है चाय और दूध का, आप उसे दूर कर सकते हैं। तो उसके लिए आप क्या करें, माचिस ले लें और माचिस की तिल्ली जलाकर और फिर उसे बुझा दे और बुझाने के बाद फटाफट से बोतल में डालकर उसका ढक्कन बंद कर दे और इसे 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दें। तो माचिस की तिल्ली से जो धुआँ निकलता है, उस धुएँ की वजह से बॉटल के अंदर में जो भी बैड स्मेल है वो चले जाते हैं। और 10 मिनट के बाद जब इसे खोलेंगे और फिर इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे तो देखेंगे कि जो भी स्मेल था वो सारा ख़त्म हो चुका है। चलिए देख लेते हैं अगला ट्रिक। अगला ट्रिक है मटर को छीलने से। मटर छीलने के तो बहुत सारे तरीके आपने देखे होंगे यूट्यूब पर। एक छोटा सा ट्रिक मैं शेयर कर रही हूँ। मटर को हम लोग जब नॉर्मली छीलते हैं तो इसी तरीके से छीलते हैं जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। अंगूठे की हेल्प से मटर के छिलकों को खोलते हैं और ऐसा बार बार जब हम लोग करते हैं तो अंगूठे का जो नाखून होता है उसमें दर्द हो जाता है। तो उस दर्द से बचने के लिए छोटा सा ट्रिक फॉलो कीजिए। आप कैंची ले लें और कैंची से मटर का जो फ्रंट पार्ट है वो कट कर दें और कट करने के बाद आप देखेंगे कि जो मटर का छिलका है वो बहुत ही आसानी से खुल जाता है, नाखून का हेल्प नहीं लेना पड़ता है। मैं दूसरा एक मटर और भी छिलकर आपको दिखा दे रही हूँ। जैसा आप देख रहे हैं वीडियो में, बहुत ही आसानी से मटर का छिलका खुल जा रहा है। तो मटर छिलने वक्त आप इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान सा ट्रिक है। तो चलिए बढ़ते हैं अब हमारे अगले ट्रिक की ओर। तो जो अगला ट्रिक है वो बेसन से रिलेटेड है। तो बेसन को जब भी हम लोग लंबे समय के लिए स्टोर करते हैं तो उसमें कीड़े बहुत जल्द लग जाते हैं और फिर हम उस बेसन का यूज़ नहीं कर पाते हैं क्योंकि उसमें कीड़े लग जाते हैं और हमें फेंकना पड़ता है। तो आज मैं एक छोटा सा ट्रिक लेके आई हूँ जिससे आप बेसन को लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। तो उसके लिए आप क्या करें, तेज़ पत्ता ले लें जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, और तेज़ पत्ते को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लें। और जिस भी बर्तन में आपको बेसन को स्टोर करना है, वैसे तो आप बेसन को स्टोर करने के लिए एयर टाइट कंटेनर का ही यूज करें जिससे आपका बेसन लंबे समय तक स्टोर रह पाएगा।
और ये जो तेज पत्ता का जो मैंने छोटा छोटा टुकड़ा किया है, उसे बेसन में अच्छी तरीके से अंदर तक डिप करके कंटेनर में रखेंगे और फिर कंटेनर को अच्छे से एयर एयर टाइटली बंद कर देंगे। फिर आप देखेंगे कि बेसन आप, आपका छः से सात महीने तक स्टोर रह जाएगा, बिल्कुल भी उसमें कीड़े नहीं पड़ेंगे। तो बेसन को स्टोर करने के लिए इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो कीजिए। तो चलिए अब देख लेते हैं हमारा अगला ट्रिक। तो अगला ट्रिक भी बहुत ही अच्छा है। अगला जो ट्रिक है वो प्याज से रिलेटेड है। तो कभी ऐसा होता है कि प्याज हमें ग्राइंड करना होता है और करंट चला जाता है तो उस स्थिति में आप प्याज को ग्राइंड करने के लिए छोटा सा ट्रिक फॉलो कर सकते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि बहुत थोड़ा प्याज हमें ग्राइंड करना होता है और फिर वो थोड़ा सा प्याज मिक्सर में ग्राइंड नहीं हो पाता है, तो आप इस तरीके का जो कद्दूकस करने वाला होता है आप उससे कद्दूकस करके उस प्याज को यूज कर सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, जब हम लोग कद्दूकस करते हैं तो अक्सर ही हमारे नाखून या फिर हाथों में चोट लग जाता है। तो उससे बचने के लिए आप क्या करें, फॉक का इस्तेमाल करें। आप प्याज को फॉक में जैसा जिस तरीके जिस तरीके से वीडियो में मैंने लगाया है उस तरीके से लगाकर उसके बाद आप बहुत ही आसान तरीके से कद्दूकस कर सकते हैं। तो कद्दूकस करने से पहले आप इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें। चलिए बढ़ते हैं अब हमारे अगले ट्रिक की ओर। तो जो अगला ट्रिक है वो अदरक से रिलेटेड है। तो अदरक को लंबे समय तक कैसे स्टोर किया जाए, अगला ट्रिक इसके ऊपर है। तो अदरक को आप जब आपको जब भी स्टोर करना हो तो जब अदरक को आप मार्केट से लेकर आते हैं तो उसे अच्छी तरीके से धो लें और धो के पोंछ के और सुखा लें। उसमें थोड़ा भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। उसके बाद जिस भी कंटेनर में अदरक को आपको स्टोर करना है वो कंटेनर ले लें। कंटेनर भी पूरी अच्छी तरीके से सूखा हुआ होना चाहिए। उसके बाद आप इस तरीके का पेपर का यूज़ कर सकते हैं या फिर टिश्यू पेपर का यूज़ कर सकते हैं या उसके जगह आप न्यूज़पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ये कॉपी का पेज लिया है जो बेकार पड़ा हुआ था, तो एक मैं नीचे लगा दी हूँ। उसके बाद मैं सारे अदरक को अच्छे से कंटेनर में डालकर फिर ऊपर से एक पेपर को कवर कर दूँगी और फिर इसे बंद करके फ्रिज में स्टोर करूँगी। तो इस तरीके से अदरक लंबे समय तक स्टोर रहेगा। और अगर पा-, पाँच छः महीने आपको अदरक को स्टोर करना है तो इसी तरीके से आप स्टोर करें, बट बीच-बीच में अदरक को जो ये पेपर है उसे बदलते रहें। तो देखेंगे कि आपका अदरक पाँच से छः महीने तक बिल्कुल फ्रेश रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अब हमारे अगले ट्रिक की ओर। तो जो अगला ट्रिक है वो सॉक्स से रिले-, रिलेटेड है। तो आपने देखा होगा सॉक्स तो अक्सर ही लोग पैरों में पहनते हैं, बट आज मैं सॉक्स का एक बहुत ही अच्छा सा यूज आपको बताने जा रही हूँ। तो इसके लिए आप क्या करें, आप चावल ले लें और चावल को आप नाप के ही लें और फिर उस चावल को किसी भी तवे पर या फिर जिसमें भी आपको सेकना हो ऐसे कोई बर्तन में आप डाल लें और फिर चावल को गैस पर रखकर धीमी आंच पर आप उसे हल्का हल्का गरम कर लें। अगर आप तेज़ आंच पर इसे गरम करेंगे तो ये जल जाएगा, इसीलिए बहुत ही ध्यान से धीमी आंच पर चावल को हल्का हल्का गरम कर लें। जैसे कि वीडियो में देख रहे हैं, मैंने बहुत ही धीमी आंच पर चावल को गरम कर लिया है और गरम करने के बाद अब इसे हम लोग सॉक्स में भर देंगे। सॉक्स में चावल को भरने के बाद इस सॉक्स की हेल्प से हम लोग सिकाई करेंगे। बहुतों को ऐसा होता है जैसे हाथों में दर्द, पैरों में दर्द होता है, तो सिकाई करने के लिए ये जो गरम चावल होता है वो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरीके से सॉक्स में चावल भरकर आप एक गांठ लगा लें। सॉक्स में अच्छी तरीके से एक गांठ बांध लेंगे और अब इस सॉक्स से जहाँ भी आपका दर्द हो, हाथ में, पैर में, कमर में, आप इससे सिकाई कर सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदा करेगा और लंबे ये चावल लंबा समय तक गर्म रहता है, जिसकी वजह से सिकाई करने में सुविधा होती है, हमें बार-बार गर्म करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो ये बहुत ही एक अच्छा सा ट्रिक है। आशा करती हूँ आज जो भी मैंने Tricks आप लोगों के साथ शेयर किया है वो सारे Tricks पसंद आए होंगे। तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.